नमस्कार एवरीवन, आप सभी का स्वागत है। यहाँ पर हम बात करेंगे आज के प्रमुख अपडेट के बारे में। यूपी ट्रिपल एस सी का अपडेट है, एक और भर्ती का विज्ञापन यहाँ पर रद्द हो गया है। इसके अलावा असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्ती का विज्ञापन यहाँ पर जारी कर दिया गया है और सहायक अभियंता भर्ती, इन सबको लेकर यहाँ पर हम डिटेल में डिस्कस। सबसे पहला और शानदार अपडेट आप सभी के लिए, असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती के आवेदन 25 से, यानी कि पाँच साल बाद प्रदेश के अशासकीय महाविद्यालयों में असिस्टेंट प्रोफेसर के पदों पर भर्ती के लिए 25 फरवरी से ऑनलाइन आवेदन किए जा सकेंगे। 48 विषयों में कुल 2003 पदों पर भर्ती होनी है और इस बाबत उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग ने सोमवार को नोटिफिकेशन जारी किया है। इस भर्ती परीक्षा के लिए रजिस्ट्रेशन व ऑनलाइन आवेदन शुल्क जमा करने की अंतिम डेट 26 मार्च है, जबकि आवेदन पत्र 27 मार्च तक जमा होंगे। लिखित परीक्षा 26 मई से प्रस्तावित की गई है, लेकिन यह केंद्रों की उपलब्धता पर निर्भर करेगा। आयोग जल्द ही अपनी वेबसाइट पर पदों की विषयवार जानकारी भी यहाँ पर अपलोड करेगा और यह भर्ती परीक्षा नए पाठ्यक्रम पर आधारित होगी। तो बहुत ही बढ़िया आपके लिए अपडेट यहाँ पर है कि 48 विषयों में 2003 पदों पर आपकी असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्ती आ गई है। आप लोग यहाँ पर भर सकेंगे जो लोग इसके योग्य हैं। आगे यहाँ पर हम बात करेंगे यूपी ट्रिपल एस सी के प्रमुख अपडेट के बारे में। तो लिपिक और सहायक के 1424 पदों पर भर्ती के लिए जारी विज्ञापन रद्द। बाल विकास सेवा एवं पुष्टाहार विभाग में भर्ती के लिए जारी हुआ था विज्ञापन। इसके अलावा यहाँ पर क्या बोला गया है कि यूपी ट्रिपल एस सी ने वर्ष 2006 में, 9 में और 11 में निकाला था विज्ञापन। आवेदक 15 फरवरी से अगले 60 दिन के भीतर वापस ले सकेंगे जमा शुल्क। बोला गया कि बाल विकास सेवा और पुष्टाहार विभाग ने में कनिष्ठ लिपिक और सहायक के 1424 पदों पर भर्ती के लिए तीन चरणों में जारी विज्ञापन को कर दिया गया है रद्द। और विभाग के तीन अलग अलग अध्याचन पर यूपी ट्रिपल एस सी 2006 में, 2009 में, 2011 में इसने विज्ञापन जारी किया था, मगर तकनीकी कारणों से भर्ती प्रक्रिया शुरू नहीं हो पाया। और इन पदों पर भर्ती के लिए जिन्होंने आवेदन किया है वे 15 फरवरी से अगले 60 दिन के भीतर शुल्क वापस ले सकते हैं। और यह जानकारी बाल विकास सेवा एवं पुष्टाहार निदेशक डॉक्टर सारिका मोहन ने यहाँ पर दिया है। उन्होंने कहा कि जल्द नए सिरे से नए सिरे से विज्ञापन आपका जल्द यहाँ पर जारी किया जाएगा। आगे यहाँ पर बोला गया कि उन्होंने बताया कि निदेशालय ने आयोग को कनिष्ठ लिपिकों की 780 पदों पर सीधी भर्ती के लिए अध्याचन भेजा था और इसके सापेक्ष आयोग ने पहले बार वर्ष 2006 में 455 पद पर भर्ती निकाला, जिसमें कि 100 पद अनुसूचित जनजाति के थे, एक सौ पच्चीस अन्य पिछड़ा वर्ग और 214 यहाँ पर थे सामान्य वर्ग के। लेकिन यहाँ पर भर्ती प्रक्रिया शुरू होने से पहले जो आयोग है वही भंग हो जाता है और इसी वजह से भर्ती के प्रस्ताव को विभाग को आगे की कार्रवाई के लिए लौटा दिया गया था। और इस, इसी तरीके से आगे यहाँ पर जो है वर्ष 2009 में 514 पद भरने के लिए विज्ञापन जारी होता है और यहाँ पर भी एससी के पद होते हैं 108, एसटी के 10 होते हैं, ओबीसी के एक सौ उनतालीस होते हैं और सामान्य के दो सौ सत्तावन होते हैं। फिर 11 में 455 पद के लिए विज्ञापन फिर से जारी होता है और एससी के अट्ठानबे, एसटी के नौ, ओबीसी के एक सौ तेईस और सामान्य के दो सौ सत्ताईस पद थे। लेकिन 15 मार्च 2012 को भर्तियों पर रोक लगाने की वजह से इस पर आगे की कार्रवाई हो नहीं सकी, यानी कि ये भी भर्ती आगे यहाँ पर बढ़ नहीं सकी। निदेशक ने बताया कि चूँकि अब इस संवर्ग के पदों पर भर्ती के लिए आवश्यक जो योग्यता है, आयु और आरक्षण है, उसमें बदलाव हुआ है और इसलिए विज्ञापन को रद्द किया जा रहा है और ये जल्द ही नए सिरे से विज्ञापन को जारी किया जाएगा। तो एक यहाँ पर ये आपका अपडेट है यूपी ट्रिपल एस सी को लेकर। यूपी ट्रिपल एस सी वैसे भी इनकी बहुत सारी भर्तियाँ लटकी हुई है और यूपी ट्रिपल एस सी सबसे ज़्यादा ख़राब काम, सबसे ज़्यादा ढीला और कमज़ोर, एकदम सुस्त काम यूपी ट्रिपल एस सी का है। यूपी ट्रिपल एस सी ने यूपी के बच्चों का जो भविष्य है वो एकदम लटका रखा है, एकदम अंधेरे में इसको लटका रखा है। बहुत ही ख़राब आयोग है जो कि एक भी भर्ती टाइम पर करा ही नहीं पाता है, इससे कुछ होता ही नहीं है। तो सबसे ज़्यादा निकृष्ट और ख़राब आयोग। इसके अलावा यहाँ पर एक और आपका अपडेट है कि सहायक अभियंता भर्ती के लिए इंटरव्यू 22 फरवरी से, यानी कि यहाँ पर जो है राज्य अभियंत्रण सेवा परीक्षा 2019 के तहत सहायक अभियंता के 648 पदों पर भर्ती के लिए इंटरव्यू 22 फरवरी से यहाँ पर शुरू हो रहा है। और उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने सोमवार को साक्षात्कार का कार्यक्रम यहाँ पर जारी कर दिया गया है और सहायक अभियंता के 648 में से 627 पद सामान्य चयन और 21 विशेष चयन के यहाँ पर रहेंगे। तो ये आपके लिए एक अच्छी खबर है यहाँ पर।